हिमार्च प्रदेश के सोलन जिला में अब अधिकतर लोग डिजिटल पेमेंट से कार्य कर रहे हैं नकदी रहीत लेंदेन को बढ़ावा देने के उदेश्य से केंद सरकार द्वारा शुरू की गई इस योजना के सोलन जिला में सार्थक परिणाम देखने को मिल रहे हैं डिजिटल पेमेंट से जहां एक और नकदी रखने का जंजर समाप्त हुआ है वहीं कारे करने और समान लेने में पारदर्शिता आई है सोलन के लोगों और दुकानदारों का कहना है कि डिजिटल लेन देन से उन्हें काफी लाब हो रहा है और पैसे सीधे उनके खाते में आ रहे हैं दुकानदारों का कहना है कि लोग जरूरत के हिसाब से अब पेमेंट करते हैं लोगों ने केंदर सरकार के इस Digital India योजना को खूप सराहा है इससे एक बहुत अच्छा फायदा हुआ है जब से कोवेड का काल शुरू आता तब से जादा बढ़ावा दिया गया कि इसकी वज़ा से कहा जा रहा था कि कोवेड भी शायद ना फैले कैश टांजेक्शन कम होंगी तो और सच में ऐसा हुआ है लोगों ने इस चीज़ का पा बरवाया दो जार रुबय का पेट्रोल भरवाया मुझे उसमें 400 रुबय कैश बैक आ गया तो फाइदे दिखते हैं तो एक यह बहुत बड़ा रीजन हो सकता है कि लोग प्रेफर कर रहे हैं डिजिटल पेमेंट्स को हमारे लिए लावदा है क्योंकि हम जो सारी पेमेंट हैं वो ऑनलाइन करते हैं तो वो अच्छी बात है हमें कैश वैसे कई जगा हम कैश यूज नहीं करते तो फिर हम इसे ऑनलाइन यूज करते हैं सारी पेमेंट गूगल पे एटियम इस तरह हम कर देते हैं और हमें रिवार्ट्स मिलते हैं इसमें तो यह अच्छी बात है हमे कैस कैश ले जाने में कोई वो परिशानी हो जाती है कई बार इक्टियम भी एक्टियम में कैश नहीं होता है तो फिर हम अपने मोबायिल की जरिए इससे मतलब कैश पेमेंट कर सकते हैं Mom 101 बहुत ही आसान माते हम है इसके माते जम कहीं भी हाल-lion केंदर सरकार के डिज्टल इंडिया योजना से छोटी से लेकर बड़ी दुकान में लेंदेन में आसानी हुई है जिससे कहा जा सकता है कि केंदर सरकार की ये योजना सार्थक साबित हुई है डिडी न्यूस के लिए सोलन से लक्षमी दत्शर्मा की रिपोर्ट झाल झाल